नमस्ते दोस्तों, मैं हूं kanchanShukla और एक छोटी सी कहानी मैं आपको सुनाऊंगी। बहुत समय पहले की बात है, एक गांव में एक बहुत प्रकांड पंडित, बहुत विद्वान पंडित हुआ करते थे। तो उनके घर में उनकी पहली संतान का जन्म होने वाला था। तो उन्होंने दाई से कह रखा था कि जैसे ही बच्चे का जन्म होगा तो उस रूम जो कक्ष से एक नींबू बाहर लुढ़का देना, क्योंकि पंडित जी को उस समय मतलब अपने बेटे के भविष्य का कुछ गणना वगैरह, नक्षत्र वगैरह देखने थे। तो भाई इधर पुत्र का मतलब पुत्र का जन्म होता है और दाई, वो पुत्र जब पैदा होता है बच्चा तो तुरंत रोता नहीं है, तो दाई उसके तलवे थपथपाती है, पीठ सहलाती है, कुछ देर के बाद जो है बच्चा रोता है। तो जब बच्चा रोने लगता है तो दाई नींबू जो है कच्छ के बाहर लुढ़का देती है। अब पिता जो है अपना पतरा वतरा निकाल के और जब है सारी चीज़ें नक्षत्र से देख के देख रहे होते हैं तो उनको दिखता है कि बेटे के जो, जो भाग्य में जो है पितृहंता का योग है। पितृहंता मतलब पुत्र के द्वारा पिता की मृत्यु का योग लिखा दिख रहा है। अब पिता को बहुत दुख होता है और जो है वो सोचते हैं कि ऐसे कैसे हो सकता है, और वो अपना सामान बांधते हैं और अपने बेटे को इस लांछन से बचाने के लिए बहुत दूर वो चले जाते हैं, सब छोड़ छाड़ के चले जाते हैं। अब बेटा धीरे धीरे बड़ा होता है, सोलह साल का हो जाता है और वो अपनी माँ से पूछता है कि पिताजी कहाँ गए हैं। तो उनकी माँ हमेशा उसके जन्म की घटना को उसे बता देती, उससे ज़्यादा कहती वो मुझे कुछ नहीं पता है। बेटा भी अपने पिता के पद चिन्हों पर चलता है और बहुत प्रसिद्ध और बहुत विद्वान पंडित बनता है। और ऐसे ही एक दिन, बहुत दिनों से उस राज्य में वर्षा नहीं हो रही थी, बारिश नहीं हो रही थी, तो राजा जो है पूरी जगह खबर फैलवाते हैं कि जो भी बारिश की भविष्य सच्ची भविष्यवाणी करेगा उसको मैं मुंह मांगा रकम दूंगा और जो गलत भविष्यवाणी करेगा उसको मृत्युदंड मिलेगा। तो भाई जो है बेटा जो भाई लड़का होता है वो कुछ गणना वगैरह करता है और अपनी सब उसको पता चल जाता है कि बारिश कब होगी और इस जो है महल की तरफ चल देता है। महल महल में जाता है और देखता है कि वहाँ पे एक बूढ़े व्यक्ति पंडित बैठे हुए हैं पहले से। तो जो बूढ़े व्यक्ति हैं वो कह रहे होते हैं राजन से कि राजा आज शाम को चार बजे बारिश होगी। तो वो लड़का जो है वो कहता है कि बारिश तो आज चार बजे होगी, लेकिन चार बजे के कुछ पल के बाद होगी। तो जो है वो आज जो वृद्ध पंडित जी बैठे उनको बहुत गुस्सा लगती है, देखने लगते हैं उसकी तरफ। फिर वो कहते हैं, एक और भविष्यवाणी करते हैं कि बारिश के साथ ओले भी गिरेंगे और ओला जो है पचास ग्राम का होगा। अब वो बेटा जो होता है वो कहता है कि ओले तो गिरेंगे लेकिन कोई भी ओला पैंतालीस से अड़तालीस ग्राम तक का ही होगा वो।
तो भाई अब लोग पूरा दिन इंतज़ार करने लगते हैं दोनों की किसकी बात सच है। फिर चार साढ़े तीन बजे तक कोई भी बारिश होने के आसार नहीं नज़र आते हैं और जैसे ही चार बजने वाला होता है, बादल जो है आसमान में बनने लगते हैं और बहुत काले काले बादल छा जाते हैं और बारिश बस होने वाली होती है। तो जैसे ही चार बजता है वैसे बारिश नहीं होती है। चार बज के कुछ जब पल हो जाते हैं, कुछ मिनट हो जाते हैं, उसके बाद बारिश होती है। तो और ओले भी गिरते हैं। तो ओला जो है राजा उसको उठवा के तुलवाते हैं तो कोई भी ओला जो है पचास ग्राम का नहीं होता है, पैंतालीस से अड़तालीस ग्राम का होता है। अब राजा जो है अपने जिन उन्होंने कहा था कि जो गलत भविष्यवाणी करेगा उसको मृत्युदंड मिलेगी, तो जो वृद्ध व्यक्ति बैठे होते हैं उनको वो बंदी बनाकर ले जा रहे होते हैं और उस बेटे से कहते हैं कि मांगो तुम्हें क्या मांगना है। तो वो कहता है कि ये जो जिनको आप ये कारागृह में ले जा रहे हैं इनको आप छोड़ दीजिए। तो राजा कहते हैं कि ठीक है छोड़ देंगे, लेकिन तुम तो कुछ और भी मांग सकते थे, धन संपत्ति कुछ भी मांग सकते थे, तुम इनको क्यों छुड़वा रहे हो? तो बेटा जो है थोड़ी देर चुप रहता है और कहता है कि ये मेरे पिता हैं जो मुझे सोलह साल पहले छोड़कर चले गए थे। अब पिता अपने बेटे को देखते हैं और जो है उसको गले लगा लेते हैं। फिर राजा ढेर सारा धन दे के उनको विदा कर देते हैं और जैसे ही वो लोग महल के बाहर आते हैं और बेटा जो पिता होता है अपने बेटे से कहता है कि तुमने कैसे पहचान लिया कि मैं ही तुम्हारा पिता हूँ? तो बेटा जो है देखता है पिता को और थोड़ा मुस्कुराता है और कहता है कि पिताजी आपने जो है गण, आपकी गणना के अनुसार मैंने आपको पहचान लिया। आपने जो है गणना तो सही की कि बारिश चार बजे होगी, लेकिन जो है बारिश होने में जब धरती तक, पृथ्वी तक बारिश आएगी आसमान से तो उसको कुछ समय लगेगा कि नहीं लगेगा। ठीक चार बजे तो नहीं आ जाएगी बारिश, वहाँ से आने में कुछ समय लगेगा। और ओला अगर ऊपर से गिरेगा तो उसको नीचे आते आते वो कुछ तो पिघलेगा ना। ऐसे ही बच्चे का जब जन्म होगा तो दाई माँ को बच्चा संभालने में कुछ समय लगेगा कि नहीं, तुरंत तो नींबू नहीं बाहर लुढ़का देंगी। और जो है हो सकता है जिसमें बच्चा पैदा हुआ हो उसका जो है योग पितृरक्षक के रूप में हो, पितृहंता के रूप में ना हो। और आपने जो है इन सारी चीज़ों में आपने कॉमन सेंस का प्रयोग नहीं किया। आप पंडित जी सोचते हैं कि ये तो बहुत बड़ा पंडित है, मुझसे भी बड़ा, उनको बहुत खुशी होती है। लेकिन वो सोचते हैं कि मैंने पूरी ज़िंदगी में इतना विद्वान पंडित बना रहा, इतनी भविष्यवाणियाँ की और बस एक छोटी सी चीज़ मैंने नहीं सोची जो होती है कॉमन सेंस। तो कहते हैं ना कभी-कभी आपकी विद्वान जो आप बहुत होते हैं, बहुत ज्ञानी बनना ठीक है, लेकिन कॉमन सेंस का प्रयोग करना बहुत ज़रूरी है। तो बस ऐसे ही कहानियाँ सुनते रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। और अगर कहानियाँ आपको पसंद आती हैं तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। धन्यवाद।